Hello friends, welcome to Healthy Sansaar. आज हम इन्सुलिन रेसिस्टेंस के विषय में जानेंगे। जब भी डायबिटीज़ से रिलेटेड मेडिसिन, फूड, एक्सरसाइज की बात की जाती है तो इन्सुलिन रेसिस्टेंस का जिक्र होता है। जैसे यदि आप चीनी, गुड़, मैदा, सफ़ेद चावल खाते हैं तो इन्सुलिन रेसिस्टेंस बढ़ता है। हरी सब्जी, ड्राई फ्रूट्स, ग्रीन टी, मेथी दाना, केला खाते हैं तो इन्सुलिन रेसिस्टेंस घटता है। पर यह इन्सुलिन रेसिस्टेंस होता क्या है? डायबिटीज़ में जितना ज़रूरी ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड के विषय में जानना है, उतना ही ज़रूरी इन्सुलिन रेसिस्टेंस को भी जानना है। इन्सुलिन रेसिस्टेंस से डायबिटीज़ का पता बहुत पहले लगाया जा सकता है। यह समय पाँच साल, दस साल या दस महीने भी हो सकता है। यह निर्भर करता है व्यक्ति की लाइफस्टाइल पर, उसकी फूड हैबिट पर। अब समझते हैं इन्सुलिन रेसिस्टेंस क्या है। इन्सुलिन एक हार्मोन है जो पैंक्रियाज में बनता है। इसका काम है ग्लूकोज को सेल तक पहुंचाना। साथ ही इन्सुलिन ग्लूकोज को स्टोर करने का भी काम करता है। यह ग्लूकोज को स्टोर करता है लीवर सेल, मसल सेल और फैट सेल में। यदि इन्सुलिन ढंग से काम नहीं किया तो हमारा शरीर ग्लूकोज स्टोर नहीं कर पाएगा। यहाँ तक कि इन्सुलिन के एब्सेंस में फैट भी नहीं बन सकता। फैट टूट जाता है और यह कीटो एसिड बनाता है। यह क्लियर हो गया कि इन्सुलिन कितना इम्पोर्टेंट है। लेकिन एक ऐसी सिचुएशन आती है जिसमें हमारी muscle cell, liver cell, fat cell insulin को सही रिस्पॉन्स नहीं दे पाती। इन्सुलिन सेल में एंटर करना चाहता है, उसके पास ग्लूकोज है, लेकिन सेल का रिसेप्टर उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, जिस कारण इन्सुलिन और ग्लूकोज दोनों ब्लड में ही रह जाते हैं। यही कंडीशन इन्सुलिन रेसिस्टेंस कहलाता है। इसमें सेल ने इन्सुलिन के प्रति रेसिस्टेंस पैदा कर दिया, मतलब इन्सुलिन को सेल में एंटर करने से रुकावट डाल दिया। अब इस कंडीशन में आगे क्या होगा? चूँकि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ गई, यह ट्रिगर करेगा पैंक्रियाज को इन्सुलिन के प्रोडक्शन के लिए, क्योंकि पैंक्रियाज का काम ही यह है, जैसे ही ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ती है, पैंक्रियाज इन्सुलिन बनाना शुरू कर देता है। इस तरह इन्सुलिन की सप्लाई बढ़ जाती है। ब्लड में ग्लूकोज लेवल के साथ इन्सुलिन का लेवल भी बढ़ जाता है। जिस काम के लिए पाँच यूनिट इन्सुलिन चाहिए थी, उस काम के लिए अब 10 से 15 यूनिट इन्सुलिन पहुंच गई। इन्सुलिन ग्लूकोज लेकर सेल में एंटर कर गया। यह जो सिग्नल प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुका है सेल और इन्सुलिन के बीच, यह बढ़ता चला जाएगा।
कुछ समय तक सब सही चलेगा, फिर से सेल इंसुलिन के प्रति रिस्पॉन्स करना बंद करता है। ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है और पैंक्रियाज इंसुलिन की सप्लाई बढ़ा देती है। या यहाँ हम देख रहे हैं कि सेल रेसिस्टेंस बढ़ाता जा रहा है, मतलब इंसुलिन रेसिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। हम ब्लड टेस्ट करवाते हैं और हमारा ग्लूकोज लेवल नॉर्मल आता है, जबकि डायबिटीज़ की शुरुआत हो चुकी है। रिपोर्ट में तब तक यह सामने नहीं आएगा जब तक इंसुलिन की सप्लाई कम ना हो जाए, यानी पैंक्रियास पहले जैसा इंसुलिन बनाने के लायक न रहे। यह भी हो सकता है कि इंसुलिन की मात्रा इतनी बढ़ गई कि उसका काम करने का मैकेनिज्म ही डिस्टर्ब हो जाए। यह रिपोर्ट में कब सामने आएगा, यह डिपेंड करता है हमारी लाइफ स्टाइल पर, हमारी फूड हैबिट पर। फिज़िकल एक्टिविटी बिल्कुल नहीं है, खाने में कार्ब्स ज़्यादा हो, खाने का कोई टाइम टेबल नहीं हो, ऐसी चीज़ें नहीं खा रहे हैं जिनमें एंटीऑक्सीडेंट्स होती हैं, तो हो सकता है एक साल के अंदर ग्लूकोज का लेवल ब्लड टेस्ट में 130 से ऊपर आ जाए। इंसुलिन रेसिस्टेंस का पता समय पर लग जाए तब डायबिटीज़ का चांस कम हो जाएगा। यही कंडीशन प्री डायबिटीज़ कंडीशन कहलाती है। प्री डायबिटीज़ को रिवर्स करना आसान है। इंसुलिन का पता लगाने के लिए दो टेस्ट होते हैं, सी पेप्टाइड टेस्ट और fasting insulin test. C peptide test, इससे डॉक्टर टाइप वन और टाइप टू डायबिटीज़ का पता लगाते हैं। इस टेस्ट से इंसुलिन रेसिस्टेंस का भी पता लग जाता है। इसमें नॉर्मल रेंज 0.51 से 2.72 नैनोग्राम पर एमएल होता है। यदि रिपोर्ट में वैल्यू 0.51 से कम है तो टाइप वन डायबिटीज़ का चांस रहता है। फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट, जैसे फास्टिंग ग्लूकोज टेस्ट करवाते हैं उसी तरह फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट भी होती है। इसमें नॉर्मल रेंज होता है 2.6 से 24.9। फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट करवा लिया और फास्टिंग ग्लूकोज टेस्ट भी करवा लिया तो एक फॉर्मूला है जिससे आप खुद अपना इंसुलिन रेसिस्टेंस निकाल सकते हैं। Insulin resistance equal to fasting glucose into fasting insulin divided by 405। यदि वैल्यू 1.9 से कम आ रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि वैल्यू 1.9 से 2.9 के बीच आ रही है तो इंसुलिन रेसिस्टेंस मॉडरेट है, लेकिन वैल्यू 2.9 से ऊपर है तब इंसुलिन रेसिस्टेंस है। यह वैल्यू कितना जितना ऊपर जाएगा इंसुलिन रेसिस्टेंस उतना ही ऊपर बढ़ता चला जाएगा। ये जो प्रोसेस है इंसुलिन रेसिस्टेंस निकालने का, इसे होमा आईआर कहते हैं। गूगल में सर्च करने पर यह डिटेल में आपके सामने आ जाएगा।
इन्सुलिन रेसिस्टेंस यदि बढ़ता है तो हमारी बॉडी में सिम्टम्स भी दिखते हैं। इसके लक्षण क्या हैं, इसके कारण क्या हैं और इसे कैसे रिवर्स कर सकते हैं। इन्सुलिन रेसिस्टेंस निकालने का जो फॉर्मूला है उसे एग्जाम्पल के साथ मैंने ब्लॉग में बताया है। आप देखेंगे कि जिनका ग्लूकोज लेवल 80 है उनमें इंसुलिन रेसिस्टेंस ज़्यादा है, जिनका ग्लूकोज लेवल ज़्यादा है उनमें इंसुलिन रेसिस्टेंस कम है। इसे डिटेल में समझने के लिए मेरी ब्लॉग पढ़िए, लिंक कमेंट बॉक्स में है और वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thanks for watching.